पूछा गया कि EPC मॉडल के अंदर क्या क्या चीजें इंक्लूड करी जाती हैं, क्या इसके अंदर डिजाइन को इंक्लूड किया जाता है, व्हाट अबाउट प्रोक्योरमेंट, कंस्ट्रक्शन, सोचिए फिर डिस्कस करते हैं। चलिए देखिए, अगर पिछली डिस्कशन को आपने बिल्कुल ध्यान से सुना, मैंने वहां पर आपको बताया कि सारी की सारी चीजें इसमें इंक्लूड करी जाती है और कॉन्ट्रैक्टर को दे दी जाती हैं। डिजाइन करिए आप करिए, प्रोक्योर करना है कोई भी आपको मटेरियल लेना है आप ही उस चीज़ को एक्वायर करें, फिर उसको कंस्ट्रक्ट करना है वो भी आप करें, और फाइनली जब बन जाता है तब हमें हैंड ओवर कर दें। EPC is a particular form of contracting arrangement. एक तरीके का ये क्या होता है, कॉन्ट्रैक्टिंग अरेंजमेंट है, जिसमें सम इंडस्ट्रीज जहां पे EPC कॉन्ट्रैक्टर्स होते हैं उनको रिस्पॉन्सिबल बना दिया जाता है कि भाई डिजाइनिंग भी आप करो, कुछ प्रोक्योर करना है वो भी आप करो, कुछ कंस्ट्रक्ट करना है वो भी आप करो, ठीक है, और फाइनली जब बन जाए तो एंड यूजर को, ओनर को उसे हैंड ओवर कर दो। आंसर क्या हो जाएगा, डी। तीनों ही चीजें इसमें शामिल होती हैं। So D is the correct answer. चलिए।